हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। एक नए वीडियो में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं रिजाइन से रिलेटेड कुछ टिप्स। जैसे कि रिजाइन जब हम देते हैं, किसी भी माइक्रो फाइनेंस में काम करते हो या उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक में कर, काम करते हो या किसी भी स्मॉल फाइनेंस में बैंक में काम करते हो या किसी बड़े बैंक में काम करते हो, तो उसका रिजाइन का जो प्रोसेस है वो क्या रहता है और notice period भी उसमें रहता है। ये notice period क्या है और notice period है, अगर जो लोग जानते हैं कि notice period ये चीज़ होता है तो वो क्यों होता है, इसके बारे में पूरा फुल डिटेल्स देने वाले हैं। वीडियो स्किप मत करिएगा, पूरा फुल वॉच करिएगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग को बता दूं कि किसी भी स्मॉल फाइनेंस बैंक हो या बड़ा बैंक हो, उसमें अगर आप काम कर रहे हैं या काम करने के लिए सोच रहे हैं तो उसमें एक रीजन होता है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक्सपीरियंस हो गया उस स्मॉल फाइनेंस बैंक का और उसमें से रिजाइन मार के किसी और बैंक में काम करना चाहते हैं, और रिजाइन जब डालेंगे उस पीरियड में कुछ दिन का नोटिस होता है। जैसे हर पोस्ट का अलग-अलग नोटिस होता है। जैसे आप कैशियर हैं तो दो महीना तीन महीना का नोटिस रह सकता है। आप ब्रांच मैनेजर हैं तो उसमें एक महीना डेढ़ महीना का नोटिस हो सकता है। इस प्रकार से notice period रहता है। अब notice period क्या है हम समझ लेते हैं। जिनको ये जानकारी नहीं है notice period क्या है, उन लोगों के लिए बता दूं कि notice period एक टाइमिंग जो होता है। जैसे मान लीजिए आप रिजाइन मारे हैं आज के डेट में, तो आज से लेकर के तीन महीने तक आपको कंपनी के लिए काम करना रहता है। उस टाइम में आप कंपनी के ऊपर कितना बकाया दिए हैं, क्या किए हैं, टोटल हिसाब अपने ऊपर से क्लियर करके जाना रहता है। अगर ये चीज़ अपने बैंक से पूरा क्लियर करके नहीं जाते हैं तो आपको रिलीविंग सर्टिफिकेट नहीं मिल सकता है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो मिलता है वो आपको नहीं मिल सकता है। दूसरी बात, कंपनी को एक टाइमिंग मिल जाती है कि ये बंदा रिजाइन पे है, उसके जगह पे दूसरा बंदा हायर करना पड़ेगा, तो उसके लिए कंपनी लग जाती है दूसरे बंदा को हायर करने के लिए, आपके जगह पे भेजने के लिए। जो कंपनी आपको कुछ प्रोवाइड कराई हो, जैसे लैपटॉप हो गया या टैब हो गया या मोबाइल हो गया या सिम हो गया या बायोमेट्रिक कोई सामान हो गया, वो चीज़ अगर कंपनी आपको दी है तो उसको पूरे सेफ तरीके से ब्रांच मैनेजर को हैंडल करने के लिए या उस वहाँ पे जो स्टाफ है सीनियर उनको ये हैंडल करने के लिए इस चीज़ को दे दिया जाता है। तो दैट आप इतना समझ लीजिए कि जितना सामान आपको मिला है बैंक की तरफ से, हर चीज़ आपको बैंक से क्लियर करना पड़ता है उस notice period में। इस चीज़ को जब notice period आपका कंप्लीट होता है तो उसी टाइम में आपके जगह पे दूसरा बंदा आता है काम करने के लिए और उस बंदा को आपको हर चीज़ का नॉलेज देना पड़ता है, जो आप सीखे हैं, जो आप जानते हैं, वो हर चीज़ को आपको उस बंदा को बताना पड़ता है। एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने वाले थे और आप लोग बहुत ही गौर से और बहुत ही बेहतरीन तरीक़ा से इसको सुनिए। दोस्तों, जब भी आप फाइनेंस बैंक को जब आप ज्वाइन करते हैं तो उस टाइम में कंपनी का कुछ टर्म एंड कंडीशन होता है, जिसको जो रूल होता है उसको क्या उसका टर्म एंड कंडीशन है उसको आपको समझना रहता है। टोटल जितना टर्म एंड कंडीशन है उस चीज़ को आपको पढ़ना रहता है, पढ़ करके तब आपको साइन करना रहता है। लेकिन यही आप भूल कर देते हैं, आप जहाँ सीनियर लोग बताते हैं वहाँ पे आप लोग साइन कर देते हैं और अपना ज्वाइनिंग करा लेते हैं, लेकिन आप लोग टर्म एंड कंडीशन कंपनी का नहीं पढ़ पाते हैं। जैसे कि बहुत सारी कंपनियां हैं जो आपको कह देती है कि उस पर लिखा रहता है उस टर्म एंड कंडीशन पे कि आप अगर कंपनी को रिजाइन दे रहे हैं तो उस टाइम में आपको इतना दिन के लिए notice period में रहना पड़ता है। अब इसमें मान लीजिए अगर कोई इमरजेंसी है और आप सोचते हैं कि नहीं मैं तीन महीने का नोटिस नहीं करके शॉर्ट नोटिस कर लूँ और शॉर्ट नोटिस करके मैं जल्दी से इस कंपनी को विदाई ले लूँ, इस कंपनी से विदाई ले लूँ। दो आ, नोटिस होता है, एक शॉर्ट नोटिस, एक long notice. Long long notice जितना का कंपनी का रूल है उसके हिसाब से आप नोटिस करते हैं तो उसके हिसाब से नोटिस करना पड़ेगा। जितना दिन का वो notice period है उतना दिन आपको पूरा करना ही करना पड़ेगा। लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं हम शॉर्ट नोटिस कर लें तो उसका भी टर्म एंड कंडीशन है, कंपनी उसका टर्म एंड कंडीशन कुछ रखती है। जैसे कि शॉर्ट नोटिस में आप नोटिस करते हैं तो शॉर्ट नोटिस में आप घर तो जा सकते हैं, लेकिन उसका कंडीशन यही है कि कुछ आपके ऊपर पेनाल्टी लग सकता है। जैसे notice period में जितना पैसा आप कमाए रहेंगे उसमें से कुछ कंपनी का पेनाल्टी है, कुछ परसेंट पेनाल्टी रहता है, जो कि आपको दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार या पंद्रह हज़ार भी देना पड़ सकता है। उतना पैसा दे करके ही कंपनी को इस कंपनी से आप विदा ले सकते हैं। और लॉन्ग नोटिस जब आप कर रहे हैं तो उस टाइम में एक पैसा कंपनी को नहीं देना पड़ेगा, बल्कि notice period का जो आप काम किए होंगे उस notice period में लास्ट के दिन, जिस दिन आपका नोटिस ख़त्म होता है उस दिन आपको पैसा के साथ आपको विदा कर दिया जाएगा। तो I hope कि ये वीडियो पसंद आया होगा और समझ में आ गया होगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।